हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज की एक और नई वीडियो में। मैं अथर्वा, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं दी 2022 मारुति सुजुकी Ignis के बारे में। तो आज हम इसका जेटा वेरिएंट के बारे में बात करने वाले हैं। इसमें आपको एक्चुअली चार वेरिएंट्स आते हैं, बेस सिग्मा, फिर उसके बाद आता है ऊपर डेल्टा, फिर ये टॉप से नीचे एक जेटा और टॉप मॉडल अल्फ़ा। तो आज ये जेटा मॉडल देखने वाले क्योंकि इसमें जो Features है ना, मतलब ऐसे है कि आप डायरेक्ट इसको घर पे लेके जा सकते हैं और अल्फ़ा मॉडल लेने की भी कोई आपको ज़रूरत नहीं है। जो ऑब्वियस चेंज है मैं आपको बताऊंगा अल्फ़ा मॉडल से आपको इसमें क्या कम मिल रहा है। पर वैसे देखना जाओ तो ये लुक्स में यहाँ पे देखिए, आपको यहाँ पे एलॉय व्हील्स भी दिए गए हैं। इसमें एलॉय व्हील्स आते हैं, आपको यहाँ पे ग्रिल भी आपको टॉप मॉडल की है और जो लुक है पूरा का पूरा ऑलमोस्ट आपको टॉप मॉडल का ही इसमें दिया है। तो यहाँ पे आपको, यहाँ पे देखिए ये डेल्टा वेरिएंट है, तो यहाँ जेटा वेरिएंट है, तो इसमें आप देख रहे हैं कितना अच्छा लग रहा है। ये थोड़ी नॉर्मल लग रही है, ये जेटा में आपको काफ़ी अच्छे Features है। तो इसकी प्राइस के बारे में पहले बात कर लेते हैं। तो इसकी प्राइस जो आती है वो है six lakh forty seven thousand ex showroom और इसकी ऑन रोड प्राइस मुंबई में आती है अराउंड साढ़े सात लाख की। ये Manual transmission हम देख रहे हैं, इसमें आपको Automatic का भी ऑप्शन दिया गया है। तो, तो आज इसी गाड़ी का रिव्यू करेंगे, आपको क्या इसमें Features आते हैं और जो चेंजेस है वो आपको बता देता हूँ। तो पहली बात तो सबसे बेस्ट लगी कि इसमें भी आपको यहाँ पे कीलेस एंट्री आ रही है। यहाँ पे आपको ये नेक्सा की गाड़ी है तो यहाँ पे आपको लॉक अनलॉक करने का बटन है और ब्लैक कलर की की आती है। अगर अरीना की होती तो ये ब्लू कलर में होती। तो आपके यहाँ पे और कीलेस एंट्री आ रही है विद पुश बटन स्टार्ट, जहाँ पे जो रिक्वेस्ट सेंसर है वो आपको दोनों साइड आ रहे हैं। मतलब ऐसा नहीं कि सिर्फ आपको ड्राइवर साइड पे है, पर अगर आप यहाँ पे देखिए पैसेंजर साइड भी आपको यहाँ पे आ, जो रिक्वेस्ट सेंसर है वो दिया गया है। जो ओ आर वी एम से उसके साथ फोल्ड अनफोल्ड तो नहीं होते, पर ठीक है। स्टार्ट फ्रंट से अगर देखते हैं तो ऐसे कुछ आपको यहाँ पे ग्रिल है। आ, अगर टॉप मॉडल से अगर कंपेयर करूँ तो यहाँ पे आपको नॉर्मल हैलोजन लाइट्स आते हैं, वो I guess base model से वही आते हैं जो डेल्टा और सिग्मा में आते हैं। और यहाँ पे लो बीम हाई बीम के लिए हैलोजन और ये इसके इंडिकेटर्स। नीचे आपको फॉग लैम्प्स इसमें दिए गए हैं जो हैलोजन बेस में ही आएंगे। काफ़ी एक एसयूवी टाइप लुक दिया गया है इसे, क्योंकि अगर आप ऊपर देखते हैं ना तो ऊपर आपको रूफ रेल्स भी दी गई है। और यहाँ पे एक, एक अच्छी खासी यहाँ पे एक डिज़ाइन एलिमेंट दिया गया है, वो थोड़ा जस्टिफाई करता भी है। इंजन की अगर बात करें तो 1.2 लीटर का 80 और टू बी एच पी और 113 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क और 20 टू 25 मतलब 20 के एम बी एल की माइलेज मारुति इसमें क्लेम करता है, मतलब A R A I tested. यहाँ पे देखिए स्किड प्लेट भी आपको काफ़ी अच्छी दी गई है, काफ़ी बुच लगती है और ये कम्पीट करती है पंच से, मतलब पंच से, पर वो थोड़ी ज़्यादा बड़ी लगती है, थोड़ी सी नीचे है। यहाँ पे मैं बात कर रहा था या तो यहाँ पे आपको दिए गए हैं इसके एलॉय व्हील्स ब्लैक फिनिश में है, आगे आपको डिस्क, पीछे आपको ड्रम ब्रेक्स। साइज़ एग्जैक्ट अगर बात करूँ तो वो है one seventy five sixty five R fifteen fifteen inches के आपको एलॉय व्हील्स दिए गए हैं। तो ये रीज़न है अपग्रेड करने का डेल्टा से जेटा में। यहाँ पे देखिए इतनी लेंथ है, अराउंड 3.8 मीटर सिक्स आपको यहाँ पे लेंथ मिलेगी। थोड़ी छोटी लगती है पर अंदर से ये काफ़ी स्पेशियस है। पीछे की अगर बात करें ना तो यहाँ पे भी एक डिज़ाइन दी गई है, पीछे ऐसे कुछ आपको यहाँ पे लुक दी गई है।
और यहाँ पे भी कोई एलईडी नहीं है, यहाँ पे देखिए आप यहाँ पे बल्ब दिए गए हैं। तो ऐसे कुछ आपको यहाँ पे पीछे की प्रोफाइल है। पीछे से है ना इसकी लुक काफ़ी लोगों को उतनी पसंद नहीं आती, आती है तो सबको आती है, नहीं तो किसी को नहीं आती। मतलब काफ़ी पोलराइजिंग इसकी आपको यहाँ पे लुक दी गई है। और ऐसा कुछ आपको यहाँ पे इसका बूट मिलेगा। तो इतनी साइज़ का है, जो एग्जैक्ट साइज़ है वो स्क्रीन पे मेंशन कर दूंगा। सिक्सटी फोर्टी यहाँ पे आपको स्प्लिट सीट दी गई है। और जो व्हील्स हैं वो आपको फिफ्टीन इंचेस का ही नहीं, ये कितने इंचेस का है देखते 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 साइज़ कुठे, तो हाँ, तो आपको यहाँ पे 15 इंचेस का ही एलॉय नहीं है, ये नॉर्मल स्टील व्हील है। तो एग्जैक्ट साइज़ 175 65 R fifteen, तो उसी मतलब 15 इंचेस का ही आपको यहाँ पे स्पेयर व्हील दिया गया है। तो यहाँ पे बंद कर लेते हैं इसका बूट। पीछे है ना, और एक चेंज जो अल्फ़ा मॉडल से कि यहाँ पे आपको कोई कैमरा नहीं आता। अगर आप अल्फ़ा लेते तो वहाँ पे आपको पीछे रियर कैमरा मिल जाएगा, पर इसमें वो मिसिंग है। पीछे वाइफर्स और डिफॉगर्स दोनों है। ऊपर एक आपके यहाँ पे माइक्रोवेव एंटीना दिया गया है। पीछे अगर बात करें तो चार रिवर्स पार्किंग सेंसर है, तो Hyundai जैसा कोई कंजूसी नहीं है यहाँ पे। तो एक दो तीन और यहाँ पे देखिए चौथा, तो चार रिवर्स पार्किंग सेंसर्स, ऐसा कुछ इसका एग्जॉस्ट। तो पीछे से उतना अभी मुझे तो अगर आप मेरा ओपिनियन पूछते तो ठीक है, उतना भी कुछ गंदा नहीं लगता। अभी तो ये इतनी मतलब अभी क्या पाँच साल से है मार्केट में, तो अभी ये लुक थोड़ी ग्रो हो गई है। पीछे अगर स्पेस के बारे में अगर बात करूँ ना तो स्पेस है थोड़ा क्रंच। अगर छः फुट का कोई बैठता है ना तो उसको थाई सपोर्ट काफ़ी कम लगेगा, क्योंकि ये सीट आप अगर ऐसे देखते हैं ना तो काफ़ी थोड़ी छोटी लगती है इसकी सीट। तो बैठने जाओ तो सीट यहाँ पे देखिए पूरी सीट पीछे है, फिर भी मुझे सफिशिएंट स्पेस है। पीछे कोई आपको यहाँ पे एसी वेंट्स या चार्जिंग का पोर्ट नहीं है, सिर्फ एक बॉटल होल्डर दिया गया है। अगर एक ट्वेल्व we का चार्जिंग पोर्ट होता तो मज़ा आता। एडजस्टेबल हेडरेस्ट है चारों के चारों। आपको यहाँ पे ये लुक मुझे काफ़ी पसंद आता है। डोर पॉकेट नहीं है, सिर्फ बॉटल होल्डर दिया गया है, स्पीकर की प्लेसमेंट और ये वाइट कलर की फिनिश इस पर काफ़ी सूट करती है और अच्छी भी दिखती है वाइट कलर कार पे। यहाँ पे देखिए क्रोम में ये इसके डोर हैंडल्स और इसका जो इंटीरियर है वो कुछ ऐसा दिखता है। अगर बात करते हैं पीछे से तो यहाँ पे डोर हैंडल्स दिए गए ड्राइवर साइड को छोड़ के सभी के साइड पे। आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हैं, चेक कर लेते हैं इसमें आपको क्या Features आ रहे हैं। तो एक चेंज मैंने बता दिया कि लाइट्स आपको टॉप मॉडल में अलग मिलते हैं, एलईडी वहाँ पे मिलती है, यहाँ पे हेलोजन, पीछे कोई कैमरा नहीं है। और जो थर्ड ऑब्वियस चेंज है वो आपको यहाँ पे मिलेगा इसके एसी सिस्टम में। तो एसी इसमें आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट जोन नहीं आता, इसमें आपको Manual ही मिलेगा। सीट हाइट फंक्शन के साथ नहीं आती सरप्राइजिंगली। यहाँ पे देखिए सिर्फ ये रिक्लाइन करने के लिए है, ये Manual transmission और ये वाइट कलर की फिनिश दी गई है जो थोड़ी गंदी हो सकती है। यहाँ पे चारों के चारों पावर विंडोज़ लॉक अनलॉक करने के लिए स्विच और ये चाइल्ड लॉक और ये ओ आर वी एम आप फोल्ड और इलेक्ट्रिकली एडजस्ट भी यहाँ पे कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए Features ही Features दिए गए हैं। Ignis में यहाँ पे कोई क्रूज़ कंट्रोल नहीं आता, तो ट्विटर्स दिए गए हैं और चार स्पीकर्स है इसमें। तो वैसे आप देख सकते हैं कितनी अच्छी गाड़ी है ये।
और सबसे पसंदीदा मतलब एक बात कहूँ, अगर बाहर की डिज़ाइन थोड़ी पोलराइजिंग है ना, अंदर की डिज़ाइन उतनी ज़्यादा पसंदीदा, क्योंकि ये जो डैशबोर्ड आप देख रहे हैं ना, इसका जो बोनेट का व्यू है वो सबसे बढ़िया दिखता है इसमें। यहाँ पे आपको एक पुश स्टार्ट स्टॉप बटन है इसमें, अभी यहाँ देखिए दिख रहा है कि नहीं, हाँ यहाँ पे दिए गए हैं, अगर दो बार प्रेस करो तो चल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए इग्निशन ऑन, और ये फ्लैट डैशबोर्ड मस्त दिखता है। दो एयरबैग्स दिए गए हैं इसमें, दो एयरबैग्स आपको यहाँ पे दिए गए, वाइट कलर की ट्रीटमेंट है, वाइट कलर की ट्रीटमेंट दी गई है जो काफ़ी वाकई में काफ़ी अच्छी दिखती है। यहाँ पे जो ऑब्वियस चेंज, यहाँ पे आपको अपर वेरिएंट्स में Automatic क्लाइमेट जोन मिलता है, तो अगर ये आप एडजस्ट कर लेते हैं तो यही वेरिएंट सही होगा लेने के लिए। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर कुछ ऐसा, टैकोमीटर, ये स्पीडोमीटर और यहाँ पे इसकी स्क्रीन इन्फो चेंज करने के लिए। और सबसे बढ़िया बात बाकी की सब भी मारुति कार में जॉयस्टिक आती है ना, वो एक ही कार है, इसमें यहाँ पे आपको प्रॉपर बटन दिया गया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मारुति Ignis के लिए थोड़ा एक स्पेशल आप कह सकते हैं, एक स्पेशल फीचर है ये। स्टीयरिंग व्हील कोई लेदर रैपिंग के साथ नहीं है, ना क्रूज कंट्रोल, सिर्फ ऑडियो कंट्रोल करने के लिए इसके ये टच स्क्रीन को। ये एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले सभी के साथ आता है। अभी तो फ्यूल कम है। और ये नॉर्मल वाला है, वो नया प्रो प्लस वाला ये सिस्टम नहीं है। और यहाँ पे इसके बटन्स कॉल काटे या उठाने के लिए, हॉर्न, ऐसा कुछ हॉर्न, दो एयरबैग्स है। Automatic आपको यहाँ पे कुछ नहीं मिलता, ना लाइट्स ना वाइपर्स। ये ए सी भी Manual है। यहाँ पे नीचे एक ट्वेल्व का चार्जिंग सॉकेट, एक यू एस बी ऑक्स, फ़ोन रखने के लिए स्पेस, दो कप होल्डर्स और ये इसका Manual transmission five speed वाला ही फाइव स्पीड ए एम टी के साथ भी आएगा। ये इसकी Manual हैंड ब्रेक, फैब्रिक की सीट्स आती है इसमें, कोई आपको लेदराइट की नहीं है, फैब्रिक है, एडजस्टेबल हेडरेस्ट है। ऊपर एक ऑटो डिमिंग I R V M आपको यहाँ पे नहीं मिलता, ये Manual डे नाइट वाला है। यहाँ पे एक टिकट होल्डर, ये इसकी हैलोजन कैबिन लाइट्स, ये माइक, लेफ्ट साइड के सनवाइज़र पे आपको यहाँ पे एक मिरर ज़रूर है। ये स्क्रीन है ना वो काफ़ी अच्छी दिखती है और वाइट कलर का ये थोड़ा गंदा हो सकता है पर ठीक है, अभी ये स्पेस भी अच्छा खासा है। और पर अगर वैसे देखना जाए ना, इसका डैशबोर्ड ही मुझे बहुत पसंद आता है, डिज़ाइन तो गया। यहाँ पे यहाँ पे देखिए काफ़ी अच्छी डिज़ाइन है, लेदर मतलब एसी के अराउंड आपको यहाँ पे फिनिश दी गई है। तो यही थी इसके Features. मैं आपको सिर्फ गिनवा देता हूँ कि अलग क्या है अल्फ़ा से। एक तो आपको यहाँ पे Manual एसी है, आगे की लाइट्स बेस मॉडल से वैसे ही सेम है, वो एलईडी नहीं आती, और पीछे आपको कोई कैमरा आपको यहाँ पे नहीं मिलता। तो यही थी इसकी वीडियो। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, और इसकी परफॉर्मेंस तो मुझे बात ही नहीं है, इसका अभी एक नया जनरेशन अपडेट है वो शायद ही अगले साल आएगा, इस साल तो यही कंटिन्यू रहेगी। तो यही थी इसकी वीडियो। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए and thank you so much.